हेलो फ्रेंड्स, आज इस Video में हम red bricks, fly ash bricks और AAC Blocks इन तीनों में डिटेल्ड कंपैरिजन देखेंगे कि घर बनाने के लिए क्या बेस्ट है। ओके फ्रेंड्स, तो Video में बने रहें। चलिए Video को शुरू करते हैं। Red bricks, fly ash bricks, AAC blocks. Raw materials. Red bricks clay, sand, lime, iron oxide और मैग्नीशिया के मिक्सचर से बनाई जाती है। वहीं fly ash bricks fly ash, cement, sand, lime और जिप्सम के मिक्सचर से बनाई जाती है। और AAC blocks cement, sand, lime, gypsum और एरेशन एजेंट के मिक्सचर से बनाए जाते हैं। और कई बार इनके मिक्सचर में कुछ अमाउंट में Fly ash भी मिक्स की जाती है। साइज, red bricks और fly ash bricks दोनों का साइज सेम रहता है। इनके स्टैंडर्ड मॉडुलर साइज होते हैं 190 इंटू नाइन्टी इंटू नाइन्टी एम एम और 190 इंटू नाइन्टी इंटू फोर्टी एम एम। और स्टैंडर्ड नॉन मॉडुलर साइज होता है 230 इंटू one hundred ten into seventy M M और 230 इंटू one hundred ten into thirty M M. और AAC block के मार्केट में स्टैंडर्ड साइज आते हैं लेंथ 400, 500 और 600 एम एम, हाइट 200, 250 और 300 एम एम और विड्थ 100, 150, 200 और 250 एम एम। हालांकि ये size manufacturer to manufacturer different हो सकते हैं। मोर्टार कंजप्शन, जहां red bricks में इनके इरेगुलर सरफेस और नंबर ऑफ ज्वाइंट्स ज़्यादा होने के कारण इनमें ज़्यादा मोर्टार रिक्वायर्ड होती है, वहीं fly ash bricks का क्योंकि सरफेस इवन होता है और इसमें नंबर ऑफ ज्वाइंट्स भी कम होते हैं, इसीलिए इनमें मोर्टार की ज़रूरत भी कम ही रहती है। और AAC Blocks का सरफेस भी एकदम स्मूथ और इवन रहता है और इनके साइज में बड़े होने के कारण इनमें नंबर ऑफ ज्वाइंट्स भी कम रहते हैं, तो इनके लिए भी मोर्टार कम ही रिक्वायर होती है। Water usage during manufacturing. Red bricks की मैन्युफैक्चरिंग करते हुए इनकी क्यूरिंग में बहुत अधिक पानी की जरूरत पड़ती है, जिससे बिजली का बिल भी बढ़ता है और लेबर की कॉस्ट भी। पर fly ash bricks स्टेम से क्योर्ड की जाती है, इसीलिए इनके मैन्युफैक्चरिंग में क्यूरिंग की कम रिक्वायरमेंट पड़ती है। इनमें पानी की जरूरत इनके प्लेसिंग के समय में ही पड़ती है। वहीं AAC Blocks भी स्टेम से क्योर्ड किए जाते हैं और इनकी मेजनरी की क्यूरिंग में भी पानी की कम ही रिक्वायरमेंट होती है, जिससे बिजली का बिल भी बहुत हद तक सेव होता है। Breakage and utilisation. Red bricks में लगभग 10 से 12% या इससे भी ज़्यादा ब्रेकेज होती है, जो डिपेंड करती है ब्रिक्स की क्वालिटी पर। इसीलिए red bricks का 100% यूटिलाइजेशन पॉसिबल नहीं है। पर fly ash bricks और AAC Blocks इन दोनों की ब्रेकेज एकदम नेग्लिजिबल है, जिससे इन दोनों का 100% यूटिलाइजेशन पॉसिबल रहता है।
ड्राई डेंसिटी, Red bricks की ड्राई डेंसिटी होती है 1600 से 1920 केजी पर एम क्यूब, जो ब्रिक्स की क्लास पर वेरी करती है। पर Fly ash bricks की ड्राई डेंसिटी 1700 से 1850 केजी पर क्यूबिक मीटर तक होती है। यह भी डिपेंड करती है ब्रिक्स की क्लास पर। और AAC Blocks की ड्राई डेंसिटी 451 से 1000 केजी पर एम क्यूब तक होती है, जो वेरी करती है AAC Blocks के क्लास पर। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, Red bricks की क्लास के बेस पर इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ रेंज करती है 3.5 से 35 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर तक। और Fly ash bricks की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ भी रेंज करती है 3.5 से 35 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर तक। वहीं AAC Blocks की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ डिपेंड करती है ब्लॉक्स के ग्रेड पर कि उसका ग्रेड कौन सा है। AAC Blocks की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 2 से 7 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर तक रेंज करती है। वाटर एब्जॉर्प्शन, Red bricks का वाटर एब्जॉर्प्शन इसके वेट से 20% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और Fly ash bricks का वाटर एब्जॉर्प्शन इसके वेट से 15 से 20% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। वहीं AAC Blocks का वाटर एब्जॉर्प्शन इसके वेट से 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। थर्मल कंडक्टिविटी, क्योंकि Red bricks की thermal conductivity fly ash bricks और AAC Blocks दोनों से ज़्यादा होती है, इसीलिए इनकी वॉल्स ज़्यादा हीट ट्रांसफर करती है, जो 0.6 से 1 वाट पर मीटर केल्विन होती है। पर Fly ash bricks की थर्मल कंडक्टिविटी AAC Blocks से तो ज़्यादा रहती है, पर Red bricks से कम होती है, जो 0.3 से 0.4 वाट पर मीटर केल्विन तक होती है। और AAC Blocks की थर्मल कंडक्टिविटी दोनों Red bricks और Fly ash bricks से कम होती है, जो 0.2 से 0.4 वाट पर मीटर केल्विन होती है। साउंड इंसुलेशन, Red bricks के डेंस स्ट्रक्चर होने के कारण इसकी साउंड इंसुलेशन प्रॉपर्टीज बहुत अच्छी होती है। एक 150 एम एम थिक वॉल से 45 डेसिबल और 230 एम एम थिक वॉल से 50 डेसिबल तक साउंड रिड्यूस होती है। वहीं Fly ash bricks की sound insulation property red bricks और AAC Blocks दोनों से कम होती है। एक 100 एम एम थिक ब्रिक 37 से 39 डेसिबल तक साउंड रिड्यूस करती है। पर AAC Blocks की साउंड इंसुलेशन प्रॉपर्टी बहुत ही अच्छी रहती है, इनमें एयर वॉइड्स प्रेजेंस होने के कारण। एक 200 एम एम थिक AAC block 40 से 45 डेसिबल तक साउंड रिड्यूस करता है। टर्माइट रेजिस्टेंट, क्योंकि Red bricks क्ले से बनाई जाती है जो एक ऑर्गेनिक मटेरियल है, इसीलिए ये ब्रिक्स टर्माइट रेजिस्टेंट नहीं होती। वहीं क्योंकि fly ash bricks inorganic material से बनाई जाती है, इसीलिए fly ash bricks insect resistant होती है, जिनमें टर्माइट्स और पेस्ट आसानी से नहीं फैलता। और AAC Blocks भी insect resistant inorganic solid wall construction material है, जो इंसेक्ट और टर्माइट्स को फैलने से रोकते हैं और वॉल की लाइफ इंक्रीज करते हैं।
Environmental impact, red bricks को बनाने में फर्टाइल लैंड का टॉप सॉइल कवर रिड्यूस होता है, इसीलिए उपजाऊ जमीन कम हो रही है और इसकी मैन्युफैक्चरिंग में भी ज़्यादा अमाउंट में CO2 emit होता है, इसीलिए Red Bricks इन्वायरमेंटल फ्रेंडली नहीं है। पर Fly ash bricks क्योंकि थर्मल पावर प्लांट से निकली वेस्ट Fly ash को यूटिलाइज कर लेती है, जिससे वेस्ट की डंपिंग प्रॉब्लम तो सोल्व होती ही है, साथ ही साथ इसकी मैन्युफैक्चरिंग में CO2 भी कम इमिट होती है। तो Fly ash bricks environmental friendly है। और AAC Blocks की मैन्युफैक्चरिंग के समय जो इसका वेस्ट बचता है वह भी दोबारा रिसाइकल्ड मीन्स यूज हो जाता है और इसकी मैन्युफैक्चरिंग कम CO2 emit करती है। तो AAC Blocks भी इन्वायरमेंटल फ्रेंडली है। तो Fly ash bricks और AAC block से इन्वायरमेंट को कोई नुकसान नहीं होता। Uses, red bricks as a structural materials बहुत से डिफरेंट स्ट्रक्चर में यूज की जाती है, जैसे बिल्डिंग्स, ब्रिजेस, फाउंडेशंस, आर्चेज और कॉर्नाइस वगैरह में। और Fly ash bricks भी Red Bricks के अल्टरनेटिव के तौर पर यूज की जा सकती है। वहीं AAC Blocks लोड बियरिंग और नॉन लोड बियरिंग दोनों ही तरह की वॉल्स के लिए यूज किए जा सकते हैं, पर ये ज़्यादातर हाई राइज बिल्डिंग के लिए रिकमेंड किए जाते हैं, दोनों इंटरनल और एक्सटर्नल वॉल्स के लिए। और लास्ट बात आती है इन सब की कॉस्ट की। हालांकि Red Bricks AAC block से सस्ती और Fly ash brick से महंगी है, पर फिर भी इनकी ओवरऑल मेजनरी की कॉस्ट महंगी होती है, इनमें ज़्यादा मोर्टार, प्लास्टरिंग थिकनेस और ज्वाइंट होने की वजह से। पर Fly ash bricks एक सस्ती मेजनरी यूनिट है, लेकिन इसकी ओवरऑल मेजनरी कॉस्ट महंगी है, इनके नंबर ऑफ ज्वाइंट्स और मोर्टार रिक्वायरमेंट ज़्यादा होने की वजह से। पर अगर AAC block की बात करें तो एक इंडिविजुअल ब्लॉक दोनों Red Bricks और Fly ash bricks से महंगा पड़ता है, पर एक AAC block की ओवरऑल मेजनरी कॉस्ट बहुत कम आती है, क्योंकि एक तो इनके बड़े साइज की वजह से नंबर ऑफ ज्वाइंट्स कम होते हैं, जिससे नंबर ऑफ ब्लॉक्स कम लगते हैं। इसके साथ साथ इनमें मोर्टार भी कम रिक्वायर होती है इनकी मेजनरी और प्लास्टिंग में। तो फ्रेंड्स, हमने इन तीनों का डिटेल्ड कंपैरिजन देख लिया है। अब बात ये आती है कि इनमें से हमें क्या यूज करना चाहिए अपना घर बनाने में। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, वैसे तो Red Bricks बहुत पुराने समय से यूज होती आ रही है और इनसे बने स्ट्रक्चर आज भी बहुत पुराने समय से ज्यों के त्यों खड़े हुए हैं, पर आज ट्रेंड बदल रहा है और इसके साथ साथ हमें भी बदलना जरूरी है। और मैं रिकमेंड करूंगा कि आप Red Bricks को छोड़ें और Fly ash bricks और AAC Blocks का ही यूज करें अपना घर बनाने में। अब अगर इन्हें यूज करना है तो कैसे करना है वो भी बता देता हूं। आप अपनी सभी एक्सटर्नल वॉल्स के लिए तो Fly ash bricks use करें और internal partition walls, foundations, boundary walls और पैरापेट वॉल्स वगैरह के लिए आप AAC Blocks use कर सकते हैं। एक तो ये दोनों Red Bricks से सस्ते पड़ते हैं, दूसरा इससे इन्वायरमेंटल को कोई नुकसान नहीं है, साथ ही साथ इनकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ भी अच्छी है। तो फ्रेंड्स, हमने AAC Blocks, Red Bricks और Fly ash bricks के लगभग सभी कंपैरिजन को देख लिया है और अगर आपको लगता है कि कुछ छूट गया है तो हमें कमेंट करके बताएं। तो I hope कि दी गई जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी और आप लोगों को जरूर पसंद आई होगी। तो अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपकी कोई क्वेरी या समस्या है या आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं तो डायरेक्ट हमें हमारे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम ग्रुप पर मैसेज करें, आपको रिप्लाई जरूर दिया जाएगा। इन दोनों ग्रुप्स के लिंक मैं नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं। ओके फ्रेंड्स, और हमारी आगे आने वाली सभी वीडियो से अपडेटेड रहने के लिए आप हमारे चैनल My Engineering Support को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसके साथ साथ आप घंटे को दबाना न भूलें, नहीं तो आप हमारी आगे आने वाली सभी वीडियोस को मिस कर दोगे। ओके फ्रेंड्स, चलिए जल्द मिलता हूं हमारी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए एक और शानदार जानकारी के साथ। तब तक के लिए विदा लेना चाहूंगा और वीडियो में यहां तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching, have a nice day.